प्यारे बच्चो चली बच्चो आज हम सभी विषय परियावरन अध्यन के प्रैशन पत्र है उसके बारे में बात करते हैं हमें नमक नमक कहां से प्राप्त होता है ब्रेल लीपी को कौन लिखते हैं, कैसे लिखते हैं, हम इमेल कैसे भीजते हैं, पानी के खाली स्थान रूप को बरफ कहते हैं, सूरे किस दिसा में उदय होता है, तो बच्चों आपको यहां जो विकल्प है उस पर आपको सही का निशान लगाना है, अगला प्रेशन नमबर दूसरा है सही वाक्यों पर तथा गलत वाक्यों पर गलत का निशान लगाएं देखे बच्चो निम्बू पौधे की जड़का भाग है कै यह सही है या गलत है यहां आपको सही गलत का निशान लगाना है चिकनी मिट्टी एक प्रकार की मिट्टी है पाने का किसी भी रूप में पुनहय उपयोग नहीं किया जा सकता गुंगे लोग ठीक से चल नहीं पाते हैं पिन भारते डाक कोड प्रनाली में 6 अंकों का कोड होता है अगला प्रेशन देखे बच्चो रिक्तिस्थान के पूर्ति कीजिए देखे बच्चो यहां हमें कुछ शब्द दिये गए हैं इससे हमें रिक्तिस्थान के पूर्ति करनी है दरश्टी हीन लोग ब्रेल लीपी को खाली स्थान और महसूस करके पढ़ते हैं खाली स्थान एक समाचार चैनल है खाली स्थान डाक संचार का सबसे सस्ता साधन है हम पत्ता गोबी के पौधे की खाली स्थान खाते हैं खाली स्थान एक मासाहारी जानवर है अगला प्रेशन है निम्लिकित प्रेश्णों का उत्तर एक शब्द में दीजिए संचार का सबसे तेश साधन कौन सा है हिस किस जीव की ध्वानी है हमें लकडी कहां से प्राप्त होती है अगला प्रेशन है बच्चो पुलीस से संपक करने ही तू आपात काली नंबर लिखिए चाइल्ड हेल्प लाइन का नंबर लिखिए अगला प्रेशन है चित्रात्मक प्रेशन मिट्टी से बनने वाली किनी दो चीजों के नाम लिखे वे उनके चित्र बनाएं ये हमारा बच्चो देखे दस अनको का प्रेशन है तो इसे आप सभी ध्यान से करिए कि मिट्टी से बनने वाली किनी दो चीजों के नाम लिखे और उनके चित्र बनाए अगला प्रेशन देखे बच्चो प्रेशन नमबर 22 है वर्णात्मत प्रेशन पानी के बचाव के लिए किसी भी एक तरीके के बारे में बताईए पाने के बचाव के लिए किसी भी एक तरीके के बारे में आप सभी को यहाँ पर बताना है अपने घर का पता यहाँ लिखिए यह दो अंक का आपका नंबर दो अंकों का आपका प्रेशन है तो बच्चो देखिए आप सभी वीडियो को ध्यान से देखिए समझे कि आपसे क्या प्रेशन पूछे गए है और आपको यहाँ क्या उत्तर देने है उमीद करते हैं आप सभी को मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक और शियर जरूर कीजिए थैंक्यू प्यारे बच्चो